सर्दियों के दिनों में अपने रूम को गर्म करने के लिए अगर आप अपने लिए एक बज़ेट-friendly रूमिटर पर्चिस करना चाहते हैं और आपको कोई आइडिया नहीं है कि मार्केट में कितने टाइप की रूमिटर्स अवेलेबल है और आपको किस रूमिटर को अपने लिए किस कंडिशन में पर्चेस करना चाहिए तो दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको इन सारे सवालों के जवाब दूँगा साथ ही आपको बताऊंगा टॉप 5 बेस्ट बजट फ्रेंडली कन्विक्शन रूमिटर्स इन इंडिया 2020 तरी के बारे में वो भी प्रावजन कॉल्स के साथ में जिससे कि आपको मदद मिलेगे अपने लिए एक बेस्ट बाइंड डिसें लेने में मारकेट में आपको तेन टाइप की रूमिटर्स मलेंगे रेडियंट, कन्विक्शन और ओल फ्री रूमिटर्स इनकी प्राइस की बात करें तो रेडियंट रूमिटर्स आपको 800 रूपिस से लेकर 1500 रूपिस तक की प्राइस बे मिल जाता है वहीं दोस्तों conviction air blow room meters आपको जो है वो 1,000 रूपिस से लेकर 30,000 रूपिस तक की price में मल जाता है वही oil free room meters दोस्तों आपको 6,000 से लेकर 12,000 रूपिस तक की price की देखने को मल जाता है अब हम बात करता है कि इन तेनों ही room meter में से कौन सा room meter आपकी room को कितनी जादा जल्दी गर्म करेगा दोस्तों अगर आपके room की size जो है वो 150 से 170 square foot तक है तो radiant और conviction room meters आपके room को लगबग 2 घंटे में पूरी तरीके से गर्म कर देंगे वहीं इसी room को पूरी तरीके से गर्म करने के लिए oil free room meters थोड़ा सा ज्यादा समय लेगा क्योंकि दोस्तों oil free room meters के अंदर जो भी free room करा होती है उसके अंदर oil बढ़ा होता है और उसको गर्म होने में थोड़ा सा समय लगता है लेकिन oil free room meters का फायदा यह है कि दोस्तों एक बार अगर आपके room को यह proper गर्म कर देगा तो काफी लंबे समय तक आपके room को गर्म ही रखेगा वही radiant और convection room meter को अगर आप बंद कर देते हैं यह electricity चली जाती है तो तुरद आपके room के अंदर से जो भी गर्मी है वो भी चली जाती है यहने कि आपका room जो है वो जल्दी से थंड़ा हो जाता है लेकित oil free room meters में ऐसा बिल्कुल नहीं होता लंबे समय तक आपका room गर्म रहता है अब बात करता है इन तेनों ही room meters के safety concern की सबसे पहले बात करता है oil free room meters की तो दोस्तों यह बिल्कुल safe होता है इनमे safety का कोई concern होता ही नहीं है वहीं दोस्तों बात करें radiant room meters की तो इनमें जो top में grill आपको मिलती है वो उतनी जादा मजबूत नहीं होती है और खास करके दोस्तों यह छोटे बच्चों के लिए बिल्कुल भी safe नहीं माने जाता है वहीं दोस्तों conviction room meters के अगर हम बात करें तो दोस्तों आपको यह द्यान दगना है कि छोटे बच्चों को इन room meters के ठीक सामने नहीं बिठाना है खास करके दोस्तों बच्चों के synthetic कपड़े पेना हो क्योंकि यह बिल्कुल भी उनकी लिए safe नहीं रहता है अब बात करते हैं कि दोस्तों इन तीनों की room meters में से कौन सो room meters सबसे ज्यादा power consumption करता है दोस्तों radiant room meter और conviction room meters कम power consume करता है जबकि oil free room meter सबसे ज्यादा power consumption करता है जब भी आप अपने लिए एक नया room meter purchase करें तो brand की marketing gimmick से आपको बिल्कुल बच के रहना है क्योंकि बहुत से brand उनके जो भी room meters आता है उनकी packing के उपर ये mention कर देता है कि वो room meters oxygen को बिल्कुल burn नहीं करते है खास करके oil free room meters के packing के उपर जरूर ये mention होता है दोस्तों आपके बस किसी भी type का room meter हो चाहे वो radiant हो या conviction हो या फिर oil free हो वो दोस्तों बिल्कुल भी oxygen को burn नहीं करेगा खास करके electricity से चलने वाले जो भी इंडिया में room meters आता है वो बिल्कुल oxygen को burn नहीं करते लेकिन radiant और conviction room meters में एक issue आता है वो ये है कि दोस्तों ये humidity level को थोड़ा सा कम कर देते हैं उससे आप कैसे manage कर सकते हैं उसका छोटा सा उपाय है कि दोस्तों जब कभी भी आप इंडिया रूम में रख दे रहा है जिससे कि humidity level बिल्कुल manage रहा है इस वीडियो में आपको top 5 best conviction room meters के बारे में बताऊंगा दोस्तों की working process की बात करें तो इन room meters के अंदर आपको heater मिलता है साथ में आपको एक fan मिलता है और ये heater जो होता है दोस्तों वो heat produce करता है और फिर दोस्तों fan की मदद से आपकी room में चारों तरफ जो है याने की एक जगर से दुसरी जगर काफी आसाने से shift कर सकता है ये design में आपको काफी compact और छोटे यहाँ पर देखने को बलता है वहीं दोस्तों ये काफी less power consumption करता है और आपके room को जल्दी से गर्म भी कर देता है वहीं दोस्तों इनके cons नहीं के नुकसान की बात करूँ तो दोस्तों छोटे बच्चे को directly इन room meters के सामने आपको नहीं बिटाना है खास करके synthetic कपड़े पैन कर क्योंकि वह उनके लिए बिल्कुल भी safe नहीं होता है और दोस्तों इन 2 meters के अंदर आपको fan देखने को मलता है तो ये थोड़े से noisy होता है याने कि दोस्तों चितना fan noise करता है उतना ही ये room meters noise भी करता है लेकिन अगर आपको इस noise से बिनकुल फर्क नहीं पड़ता है तो इसे में दोस्तों conviction room meters आपके लिए बहुत इच्छी choice बन जाता है क्योंकि ये budget friendly होता है तॉप 5 best conviction room meter in India 2023 में नमबर 5 पर है और पेट की ओर से आने वाला ये room meter जिसके अंदर आपको 2000 watt का heater मिलेगा इस room meter में cool touch metal body आपको देखने को मल जाती है वहीं दोस्तों आपको 2 hit setting मिलेगी जिसमें room meter से आप 1000 watt और 2000 watt में hitting ले सकता है इस room meter के अंदर आपको cutout protection का feature मिलेगा साथे आपको overload protection का feature भी देखने को मल जाता है जो कि safety के लिए काफी बड़िया बात है वही warranty की बात करें तो एक साल की और और प्रड़क्ट पर warranty मिलेगी और इस room meter की फिलाल करन पाइसे दोस्तों 1114 रुपए जिसके best wearing link देए मैं आपको description box में top 5 best conviction room meter in India 2023 में number 4 पर है औरियंट की और से आना वाला ये room meter जो कि आपको 2000 power watt की heater के साथ मिल जाता है इस room meter में आपको plastic ABS body यहाँ पर देखने को मिलती है और dwell placement के option मिल जाता है यानि कि आप room meters को एसे रखके भी यूज़ कर सकता है और एसे भी रखके यूज़ कर सकता है साथ ही दोस्तों आपको two heat setting मिल जाएगी जिसमें room meter से आप 1000 watt और 2000 watt दोनों ही capacity से heating ले सकता है इस room meter में दोस्तों आपको जो है वो five level safety features से यहाँ पर देखने को मिल जाता है जो कि काफी अच्छी बात है साथ ही दोस्तों आपको जो है वो fan का यहाँ पर multi-purpose use भी देखने को मिल जाएगा यानि कि summer में जो है वो आप इससे without hitting भी यूज़ कर सकता है cooling के लिए और दोस्तों अगर आपको winter भी यूज़ करना है तो आप इसे as a heater भी यूज़ कर सकता है औरियन्ट की और से इस product पर आपको एक साल की और-वर प्रटक पर warranty मिलती है और इस heater की दोस्तों फिलाल करन प्राइज से 249 रुपए जिसके best winding दी है मैं आपको description box में नमबर दीन पर है बजाज की और से अने वाला ये रूमिटर जो कि आपको 2000 पावर वाट के heater के साथ मिल जाता है इस रूमिटर की design आपको काफी compact और बढ़िया यहाँ पर देखने को मिलती है और इसमें आपको दोस्तों 2 heat setting देखने को मिल जाएगी जिसमें आप 1000 watt और 2000 watt दोनों में ही heating ले सकता है यह रूमिटर दोस्तों safety के लिए भी काफे बढ़िया है क्योंकि इसके अंदर आपको automatic cutoff और overload protection देखने को मिल जाता है साथ ही दोस्तों यह रूमिटर आपको ISI approved भी देखने को मिलता है जो कि काफी बढ़िया बात है safety के साफ से इस रूमिटर पर दोस्तों बजाएच की ओर से आपको 200 LQ और प्रटक्ट पर warranty मिलेगी और अगर आप इससे अपने लिए पर्थिस करना चाहता है तो फिलाल इसके करन प्राइस है दोस्तों 1899 रूमिटर जिसके बस्त बाइंग लिंग दी है में आपको description box में टाप 5 बस्त रूमिटर इन इने टो 2023 में नमबर 2 पर है उशा की ओर से आने वाला ये रूमिटर जो कि आपको 2000 वाट के हीटर के साथ मिल जाता है इस हीटर की दोस्तों आपको twin turbo design यहाँ पर देखनी को मलती है और safety के साबसे भी ये रूमिटर काफी बढ़िया है इसमें आपको overload protection का feature मिल जाता है और ये रूमिटर आपको i-side upload भी मिलता है इस रूमिटर में दोस्तों आपको 2 fan speed मिलती है जिसमें आप high और low दोनों ही fan speed में आप इस रूमिटर को यूज कर सकता है साथे आपको 3 hit setting मिल जाएगी जिसमें आप रूमिटर को 662, 330 और 2000 watt में यूज कर सकता है यनि कि अलग-अलग temperature में, अलग-अलग fan speed से आप इस रूमिटर से hitting ले सकता है warranty की बात करें तो एक साल की ओरोन पोटक पर आपको warranty मिल जाएगी और इस रूमिटर के दोस्तों फिलाल करण प्राइस से 290 रूमिटर जिसके best buying link दी है मैंने आपको description box में top 5 best conviction रूमिटर इन इन ये 2023 में, number 1 पर है Hevels की ओर से आनवला ये रूमिटर जो कि आपको एक अच्छी compact design के साथ मिल जाता है और इस रूमिटर में आपको pretty से ceramic hitting elements मिलता है साथ ही आपको double यहाँ पर overheat protection का feature भी देखने को मिल जाएगा क्योंकि आपको यहाँ पर adjustable vent देखने को मिल जाता है वाई warranty के बायत करें तो एक साल की ओर रूमिटर को अपने लिए फिलाल पर्चेस करना चाहता है तो इसकी current price है 3190 रूपए जिसके best buying link दी है मैंने आपको description box में दोस्तों बहुत ही मैनत दोर इस्टर्च करके आपके लिए एक वीडियो बनाता है ताकि आपको मदद हो अपने लिए एक best product को purchase करने में इससे में दोस्तों कोई भी product अगर आप online purchase करना चाहता है तो हमारे दोरा दे गई affiliate link से ही purchase करें आपको वहाँ पर bank के credit card और debit card के उपर offers देखने को मले जाएंगे और अगर आप हमारी affiliate link से अगर purchase करता है तो आपके product के price तो वही रहती है लेकिन दोस्तों आप indirectly हमारे channel की काफी financially help कर देता है अगर आप हमें support करना चाहता है तो हमारे दोरा दे गई affiliate link से ही purchase करें तो दोस्तों यही complete details top 5 best convention roometer in India 2023 के बारे में जहां हमने आपको इन 5 ही roometers की features और technology के बारे में detail में बता है साथ दोस्तों आपको कुछ important points में बता है जिससे कि आपको वद्द मिलेगी अपने लिए एक best roometer purchase करने में तो दोस्तों अगर आपका budget जो है वो थोड़ा सा कम है तो essay में दोस्तों ओर्पेट और orient का roometer आपके लिए अच्छी choice बन जाता है लेकिन अगर आपका medium segment का budget है तो दोस्तों आप कुछा या फिर बजाच की roometer के साथ भी जा सकता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा स्यदा लाइक कीजिए और अपने family friends के साथ इस वीडियो को जरूर शेर कीजिए और अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज कमेंट कीजिए मैं आपके सवालों कर अप्लाए आपको जरूर दूँगा दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मलता है बहुँ चल्ट एक न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातरा